डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के history यानी कि इतिहास के पूरे के पूरे मॉडल पेपर, question paper के बारे में। इस वीडियो से आप सभी को बहुत ही हेल्प मिलने वाली है, खास करके उन छात्रों के लिए जिनका पेपर होने वाला है 2023 में, तेईस चौबीस के सेशन में या फिर 25 के सेशन में, तब भी आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको आइडिया लगेगा कि जो history यानी इतिहास का पेपर होता है किस प्रकार का आता है question paper, उसमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इस बार आपकी जो परीक्षा होने वाली है उसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि आपकी परीक्षा में आने वाले हैं इस question paper पे। तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और चलिए शुरू करते हैं। और आपकी जानकारी के बता दें हम कि आज थोड़ी हमारी हेल्थ सही नहीं है, फिर भी आप लोगों के लिए हम वीडियो बना रहे हैं, फिर भी चलिए कोई बात नहीं, आप लोग का इतना प्यार और सपोर्ट रहता है कि हम वीडियो बनाने में मजबूर होते हैं, हम आप लोगों को क्लास देते हैं, आप सभी को मालूम है, ठीक है। तो चलिए देख दिखा देते हैं आप लोगों को। ये देखिए प्रीवियस ईयर का, ये बी ए 1st semester का और ये पिछले साल का पेपर है और ये history का पेपर है, ठीक है। प्राचीन इतिहास का क्या लिखा है, एंशिएंट इंडियन history, ठीक है, आर्कियोलॉजी एंड कल्चर का पेपर है। और ये प्रश्न पत्र आपकी परीक्षा में अगर इसका पेपर होना वाला है तो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और ये आपका सब्जेक्ट का नाम हो गया, ठीक है, प्राचीन इतिहास, और ये है, प्रश्न पत्र का नाम, ठीक है, early civilization of India and world, ठीक है। तो इसी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहले अति लघु क्वेश्चन कवर करेंगे, फिर लघु, फिर दीर्घ। तो पहला प्रश्न है भैया कि वैदिक संहिता किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा जान लेते हैं भैया। तो सिंपल सी परिभाषा है, सिंपल सा उत्तर भैया। अति लघु उत्तरीय का प्रश्न है तो आपको सिर्फ पचासी शब्दों में इसका उत्तर देना है। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, ठीक है, तो कम से कम शब्दों में देना है। तो सिंपल सा उत्तर लिख देना है कि वैदिक साहित्य में या फिर वैदिक संहिता में चार वेद शामिल हैं। कितने? वैदिक संहिता में कितने वेद शामिल हैं? चार वेद शामिल हैं, ठीक है। अर्थात यानी कि कौन कौन से हैं? तो पहला जो है आपका आ जाएगा कौन सा? ऋग्वेद। कौन सा? ऋग्वेद। दूसरे नंबर पे आपका आ जाएगा सामवेद, सामवेद, ठीक है। नंबर तीन पे आ जाएगा यजुर्वेद, नंबर चार पे आ जाएगा अथर्ववेद, ठीक है। ये हैं, ठीक है, प्रमुख चार वेद, ठीक है। प्रत्येक वेद में यानी कि जो प्रत्येक वेद है, एक दो तीन चार वेद है टोटल, ठीक है। तो प्रत्येक वेद में वेद के मंत्र पाठ को संहिता कहा जाता है। किस चीज़ को? इस वेद में जो मंत्र पाठ है उसको ही संहिता कहा जाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे वैदिक संहिता का उत्तर, सिंपल सा है। आप लोग वेद तो जानते ही, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक। और नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया कि सरस्वती नदी के बारे में बताइए, ठीक है। इस प्रश्न का उत्तर बताने से पहले मैं आपको बता दूं ये कि जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा कि ये महत्वपूर्ण है, ये हंड्रेड परसेंट आएगा, तो उसको आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यही प्लस पॉइंट है आप सभी के लिए। तो पहला तो खास करके महत्वपूर्ण है, इसको तो आपको हंड्रेड परसेंट तैयारी कर लेना है, ठीक है। दूसरा है सरस्वती नदी के बारे में बताइए। तो सिंपल सा पच्चीस का लिख देंगे पचास शब्दों में कि वैदिक सभ्यता, क्या? वैदिक सभ्यता, क्लियर, में सरस्वती की सबसे बड़ी और मुख्य नदी थी। वैदिक सभ्यता में सरस्वती जो नदी थी ये सबसे बड़ी और मेन मुख्य नदी थी। इस, ठीक है, इसरो द्वारा किए गए शोध में पता चला है, यानी कि कुछ विद्वान थे, कुछ लोग थे जिनका नाम था इसरो की उपाधि दी गई थी, वो इसरो के लोग थे, ठीक है। उनके शोध से, उनके रिसर्च रिसर्च किए थे, इससे ये पता चला कि आज ये नदी हरियाणा, पंजाब और राजस्थान से होते हुए भूमिगत रूप में प्रवाहमान है, यानी कि ये जो नदी है वो अभी भी हरियाणा, पंजाब और राजस्थान के मध्य ये बहते हुए प्रवाहमान है, ठीक है। सरस्वती एक विशाल नदी थी, ठीक है, पहाड़ों को तोड़ती हुई निकलती थी और मैदानों में होती हुई अरब सागर में जाकर विलीन हो जाती थी। तो इस प्रकार लिखेंगे सिंपल सा परिचय, ठीक है। बाकी आप बहुत सारे छात्र बोलते हैं कि सर जिस तरह आप क्वेश्चन प्रस्तुत करते हैं, जिस तरह आप क्वेश्चन का उत्तर बोलते हैं, इसी तरह आप लोग, आप सर जो क्वेश्चन है उसका उत्तर यहाँ पर तैयार करके यहाँ पर लिख दिया करिए, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ, क्वेश्चन तो मान लीजिए कोई बात नहीं, उसको लिखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है ना, इस वजह से हम आप लोगों के लिए आंसर प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं। मतलब कि आंसर तो हम बता दे रहे हैं लेकिन लिख के नहीं बता पा रहे हैं। लेकिन वो भी आप लोगों के बहुत सारा कमेंट आ रहे थे, लेकिन उस पर भी हम पूरी तरह फोकस कर रहे हैं कि जल्द ही हम आप लोगों के समस्त, जैसे रामायण है तो रामायण की यहाँ पर पूरा यहाँ पर लिखा होगा किसे कहते हैं, क्या होता है, क्या पूरी चीज़, ठीक है। वो वाली क्लास जल्द ही आने वाली है, डोंट वरी, हम आप लोगों के लिए पूरी तरह हेल्पफुल हैं, ठीक है। अब भाई प्रश्न आ गया कि भैया रामायण के बारे में लिखिए पचास शब्दों में, ठीक है। तो आपको सिंपल सा लिख देना है कि ना जो रामायण है ये वाल्मीकि जी जो हैं, ठीक है, वाल्मीकि जी आप सभी जो जानते हैं बहुत ही प्रमुख और बहुत ही इनकी history आप तो आपने पढ़ी होगी, ठीक है। पहले क्या थे, पहले तो ये आप लोगों को मालूम कि जंगल में रहते थे और बहुत अत्याचार करते थे, लेकिन बाद में ये मतलब कि मतलब कि इतना ज़्यादा इनको मतलब कि एक काफ़ी ऋषियों द्वारा इनका श्राप मिल गया था। तो फिर क्या हुआ था कि ये मामला श्राप मिल गया था इनको ऋषियों के द्वारा, तो इनको बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। उसके बाद फिर धीरे धीरे ये खुद के लिए विलीन हो गए, ठीक है, यानी कि ऐसा विलीन हो गए भगवान के जाप में और भगवान के लिए कि ये ऐसे महर्षि ऋषि बन गए कि जिन्होंने श्री रामचंद्र जी का जो जीवन है पूरा का पूरा वो रामायण के माध्यम से उसमें बताया गया, वो पूरा का पूरा इन्होंने लिख डाला। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। हालांकि तो रामायण जो है वाल्मीकि ऋषि द्वारा रचित संस्कृत महाकाव्य है। की जो भाषा है वो संस्कृत में लिखी गई, बाद में उसे अनुवाद किया गया है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है।
संस्कृत में लिखा गया महाकाव्य है जिसमें श्री राम की गाथा है। इसे आदि काव्य तथा इसके रचयिता महर्षि वाल्मीकि को आदिकवि भी कहा जाता है। संस्कृत साहित्य परंपरा में रामायण और महाभारत को इतिहास कहा गया है और दोनों सनातन संस्कृत के सबसे प्रसिद्ध और लोकप्रिय ग्रंथ हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही संस्कृत भाषा में लिखा गया बहुत ही पॉपुलर और महत्वपूर्ण प्रसिद्ध ग्रंथ है जो कि महर्षि वाल्मीकि द्वारा और इनको जो उपाधि मिली है आदि कवि उनके द्वारा लिखा गया है। ठीक है, तो बस पचास शब्दों में लिखना, ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना। यही प्रश्न आपको अगर दीर्घ उत्तर में या लघु उत्तर में आए तो वहाँ पर आपको डिटेल में लिखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भाई काली बंगा के बारे में बताइए। तो काली बंगा ना है, जो काली बंगा है ना, ये एक भाषा आपने सुनी होगी, सिंधु भाषा। ठीक है, इतिहास की बात है। ठीक है, तो सिंधु भाषा जो थी ना, उसी का यह एक शब्द है। कौन सा? कौन सा? कालीबंगा। कालीबंगा सिंधु भाषा का शब्द है जो काली, ध्यान से सुनेंगे, जो काली प्लस बंगा, ठीक है, से कालीबंगा बना है। ठीक है, तो काली प्लस बंगा काले रंग की चूड़ियों से बना है। किस चीज़ से? जो काली बंगा है ये काले रंग की चूड़ियों की उपाधि से या काले रंग की चूड़ियों के कारण इसका नाम काली बंगा पड़ा है। आ, काली का अर्थ है काले रंग से तथा बंगा का अर्थ है चूड़ियों से। जो यहाँ पर काली है इसका अर्थ तो भाई काले रंग से है, और जो बंगा है ये आपको दिख रहा है इसका अर्थ है चूड़ियों से। ठीक है, तो ये इस प्रकार आप लिखेंगे काली बंगा के बारे में। कहने का मतलब ये है कि काली चूड़ियों की वजह से ही इसे काली बंगा कहा जाता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया महाभारत के बता बारे में बताइए। तो महाभारत आप सभी को मालूम है, सिंपल से कोई आंसर देने की बात नहीं है। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते तो फिर क्या ही जानेंगे, आप लोग जानते हैं ये महाकाव्य ये भी है रामायण की तरह, ठीक है, ग्रंथ है। ठीक है, और परिचय लिख देंगे सिंपल सा पचास शब्दों में कि महाभारत भारत का एक प्रमुख काव्य ग्रंथ है जो अस्मृत के इतिहास वर्ग में आता है। इसे भारत भी कहा जाता है। इसे काव्य ग्रंथ भारत का अनुपम धार्मिक, पौराणिक, ऐतिहासिक और दार्शनिक ग्रंथ भी कहा जाता है। विश्व का सबसे लंबा या साहित्यिक ग्रंथ है और महाकाव्य हिंदू धर्म के मुख्यतम ग्रंथों में से एक है। ठीक है, तो ये सिंपल सा परिचय लिखेंगे, कोई डिटेल में लिखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि ये प्रश्न अति लघु उत्तर में आया। बा, बाकी आप इसके बारे में डिटेल में तैयार कर सकते हैं क्योंकि ये प्रश्न अगर लघु उत्तर में आ गया तो आपको ज़्यादा यानी दो सौ शब्दों में इसका उत्तर देना होगा। ठीक है, अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है कि ठीक है, मृत टिक्का किसे कहते हैं? तो मृत टिक्का का मतलब होता है, ध्यान से सुनेंगे, कि पहले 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 मतलब कि आज से दो चार सौ साल पहले प्राचीन इतिहास में, इतिहास मतलब बहुत पुरानी बात, ठीक है, प्राचीन निकट में पूर्व में मिट्टी की गोलियों का उपयोग लेखन माध्यम के रूप में किया जाता था। मतलब कि जो ये मतलब टिक्का है, इसको एक प्रकार से इसकी जो मतलब कि अर्थ निकाला गया है उसका मतलब होता है मिट्टी की गोलियाँ। मतलब टिक्का का मतलब होता है मिट्टी की गोलियाँ, ठीक है। तो मिट्टी की जो गोलियाँ थी इसके माध्यम से पहले प्राचीन काल में दो चार पाँच सौ सात सौ आठ साल पहले, ठीक है, ये गोलियों, मिट्टी की जो गोलियाँ थी इनके माध्यम से क्या पत्थरों पे लिखा जाता था, ठीक है। इनका उपयोग जो है गोलियों का ये लेखन माध्यम के रूप में किया जाता था। विशेष रूप से क्यू, ठीक है, क्यूनिफॉर्म में लिखने के लिए कांस्य युग में और लोह युग में अच्छी तरह से क्यूनिफॉर्म पात्रों को गीली मिट्टी की गोली पर अक्सर एक से बना एक लेखनी के साथ अंकित किया जाता है। यानी पत्थरों पे और कुछ लोह के, यानी लोह की चीज़ें थी उसमें इसके माध्यम से लिखा जाता था, ठीक है, गोलियों के माध्यम से, जो कि उनकी अलग भाषा थी वो समझ जाते थे, ठीक है, जो इतिहास के लोग थे, प्राचीन इतिहास के। अगला प्रश्न है कि भैया हम्बुराबी ये कौन था, इसके बारे में थोड़ा परिचय बताइए, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। और तो हम्बुराबी, हम्बुराबी इसका नाम तो है ही, और इसको अन्य नाम से भी, अन्य नाम से भी इसे पुकारा गया है, ठीक है, इसका अन्य नाम भी है हम्बुराबी का। तो इनको कभी-कभी खम, ठीक है, खम्मुराबी भी कहा गया है, ठीक है, याद रखेंगे, नहीं तो आप लोग समझ जाए कि ये हम्बुराबी कौन है, खम्बुराबी कौन है, तो ये दोनों एक ही हैं, ठीक है, इनका नाम ठीक है, खम्बुराबी भी है, खम्बुराबी बाबुल, क्या बाबुल हम लिख भी दे रहे हैं, ठीक है। तो ये अगर मान लीजिए जाए खम्बू राबी बाबुल कौन है, तो आप लोग समझ जाइएगा कि हम्बुराबी की बात हो रही है, ठीक है। तो 1810 ईसा, ठीक है, पूर्व 1810 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व बेबी लोनिया का एक राजा था, यानी कि 1810 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक यह, यानी कि जो हम्बुराबी था ये बेबीलोनिया का एक राजा था। ईसा पूर्व हमेशा उल्टा चलता है, इसलिए आप लोग कंफ्यूज मत होइए कि सर 1800 से 1700 आ रहे हैं, उल्टा आ रहे हैं, ठीक है। ईस्वी जो होता है वो नॉर्मली 17, ये सीधा चलता है 1700 से 1800, 1800 से 1900, लेकिन जो ईसा पूर्व होता हमेशा उल्टा चलता है, अट्ठारह सौ से सत्रह सौ, सत्रह सौ से सोलह सौ ऐसा चलता है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये इस मध्य का ये बेबीलोनिया का राजा था तथा वह प्रथम बेबीलोनिया राजवंश का छठा राजा था, यानी कि वो ऐसा राजा था जो बेबीलोनिया था उसका राजवंश जो था उसका एक छठा राजा था, ठीक है। उसने सत्रह सौ बानबे ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक शासन किया। इसका काल अभी भी पूर्णतः निश्चित नहीं हो पाया, लेकिन अनुमान लगाया गया है कि इस प्रकार उसने शासन किया और वो यहाँ का राजा था, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा पचास शब्दों में हो गई, पूरे नंबर मिल जाएंगे। इसी तरह अगला प्रश्न है कि जिगुरत के बारे में लिखिए, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी तैयार रखेंगे। हम्मुराबी ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है और महाभारत ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। कालीबंगा आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। रामायण भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। हम्मुराबी हमेशा रिपीटेड वाला क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। जिगुरत भी हमेशा रिपीटेड वाला क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट आने की उम्मीद है। नील नदी हमेशा रिपीटेड क्वेश्चन है, नील नदी से जुड़ा क्वेश्चन दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय में भी पूछा जाता है, तो ये टू हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शांग राजवंश ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी ज़्यादातर प्रश्न परीक्षा में आता ही रहता है, ठीक है। तो इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो आप गूगल पे, इंटरनेट पे और बुक में सीरीज में सर्च कर लीजिएगा। मेरा काम है आप सभी को महत्वपूर्ण प्रश्न बता देना जो कि एग्जाम में कई बार रिपीटेड है और इस बार आने की उम्मीद है। अब आ जाएंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों की, और लघु उत्तरीय में हम आपको बता दे रहे हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण हैं और कौन कौन से प्रश्न आपको तैयार करके जाना है, आप लोग तुरंत नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि वेदांगों का सोदाहरण वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि भैया जो वेद हैं, जिनके बारे में अभी मैंने ऊपर बताया, चार वेद हैं, तो कौन-कौन से वेद हैं और वे वेदों का मतलब कि परिचय बताइए। पहले तो आपको वेदांगों का सोदाहरण वर्णन करना है। तो पहले आपको लिखना है वेदा वेद किसे कहते हैं, उसके बाद चारों वेद के नाम और चारों वेद के जो नाम है उनके बारे में थोड़ा परिचय, उसके बाद उसका उदाहरण देना है आप लोगों को, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है, इस प्रकार इसका उत्तर देना है। दूसरा प्रश्न है कि भैया सिंधु सरस्वती सभ्यता के निर्माता कौन थे? सिंधु सरस्वती जो एक सभ्यता थी, इसका जो निर्माण है, ठीक है, ए, किसने किया था और इसके निर्माता कौन थे? तो सिंपल सा परिचय है, मतलब सिंपल सा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है। तो आपके जानकारी के लिए बता दें, सिंधु सरस्वती सभ्यता के निर्माता जो थे वो एक लोग तो थे नहीं इसमें, इसमें निषाद भील एक मतलब समुदाय था जिसका नाम था निषाद, ठीक है, निषाद भील, क्या था? निषाद भील समुदाय था, ठीक है। तो इसी समुदाय के लोग यानी निषाद भील समुदाय के लोगों ने किया था, ठीक है। सिंधु सरस्वती सभ्यता का मतलब कि निर्माण एक तरीके से स्टार्टिंग, ठीक है। और इसके बारे में आपको डिटेल में लिखना है क्योंकि दीर्घ लघु उत्तर एक क्वेश्चन है, 200 शब्दों में लिखना है। और अगला प्रश्न है कि वैदिक संस्कृत के सामाजिक जीवन का विश्लेषण, ठीक है। वैदिक संस्कृत से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। सिंधु सरस्वती ये भी महत्वपूर्ण है, वेदांग ये भी महत्वपूर्ण है। और अगला प्रश्न है कि भैया महाकाव्य युग की संस्कृत की नैतिक आदर्श का वर्णन कीजिए। तो महाकाव्य युग, ये प्रश्न कभी कभार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन विश्व की सभ्यताओं के उदय में नदी घाटियों के योगदान का विश्लेषण कीजिए। यानी कि जो पहले ही का सिस्टम था, जितने भी भाई प्राचीन विश्व की जो सभ्यताएं थी, ठीक है, उनमें जो उदय हुआ, उनकी स्टार्टिंग हुई, उसमें नदी घाटियों का क्या योगदान रहा है, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। ये भी कभी कभी आ जाता है प्रश्न, तो नब्बे परसेंट महत्वपूर्ण ये भी है। अगला जो प्रश्न हम आपको बताने जा रहे हैं, हंड्रेड परसेंट आता ही आता है, मिस्र नील नदी का वरदान विश्लेषण। ये अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय किसी में भी पूछा जा सकता है और इस प्रश्न की हम गारंटी लेते हैं, प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा। तैयार कर लीजिएगा, इसका उत्तर श्योर है। शांग युगीन चीन की धार्मिक मान्यताओं का विश्लेषण कीजिए, ये भी अस्सी परसेंट उम्मीद है यानी कि आप लोग पढ़ भी सकते हैं, इसका उत्तर इग्नोर भी कर सकते हैं। अब आ जाएंगे खंडसा यानी कि दीर्घ उत्तर। दीर्घ उत्तर में सिर्फ दो ही प्रश्नों का उत्तर देना होता है, शायद आप सभी को मालूम भी होगा। पहला प्रश्न है कि प्रारंभिक भारतीय संस्कृत के अध्ययन के पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन कीजिए। हंड्रेड परसेंट उम्मीद है प्रश्न के आने की, पुरातात्विक से जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और सिंधु सरस्वती सभ्यता के पतन के लिए उत्तरदायी कारण, तो सिंधु सरस्वती सभ्यता से जुड़ा एक आध क्वेश्चन जरूर फंसेगा, जरूरी नहीं कि यही, लेकिन एक ना एक क्वेश्चन आएगा जरूर, इस बात की हम श्योरिटी ले रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मिस्र वासी विश्व के सर्वाधिक धार्मिक व्यक्ति थे, विवेचन कीजिए। ये भी सत्तर परसेंट उम्मीद है आने की, आ भी सकता है भी नहीं आ सकता, तो आप लोग के ऊपर आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न 99% उम्मीद है आने की कि प्राचीन चीन की आर्थिक दशा का मूल्यांकन कीजिए। ये 99% प्रश्न परीक्षा में आता ही है, तो आप लोग तैयार कर सकते हैं इसका उत्तर। तो जो जो मैंने प्रश्न बताया कि इनको तैयारी कर लेना है तो उनका उत्तर जरूर तैयार कर लीजिएगा। बाकी ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर है, तो आप पूरे के पूरे मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी आपकी परीक्षा में, ठीक है। और ये प्रश्न पत्र अगर आपको चाहिए तो कमेंट में बताइएगा और व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर दीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।